Goal, nation's leading institute.
Hello students, welcome in video solution of spot test 4. Myself Saurabh Kumar, chemistry faculty, Goal Institute. In this video I am going to discuss organic chemistry part. Okay? तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन नंबर 52। यहाँ से ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का पार्ट स्टार्ट हो रहा है। तो 52 नंबर क्वेश्चन जो कि बहुत ही आसान है। सबसे पहले आप लोगों को कहा यह जा रहा है कि ये फिनॉल है और इस फिनॉल का रिएक्शन कराया गया है जिंक के साथ। ओके, जिंक डस्ट के साथ यहां पर रिएक्शन कराया गया है, तो आपको समझ में आ रहा होगा कि इसका रिडक्शन होगा, फॉर्मेशन करेगा सबसे पहले बेंजीन। ये ZnO बाहर करो, लॉस ऑफ ऑक्सीजन, और ये जो हाइड्रोजन है उसको आप यहीं पे ऐड कर दो, बेंजीन का फॉर्मेशन करता है पहले। तो ये फिनॉल से पहले बन गया बेंजीन, और उसके बाद क्या कर रहा है, फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन। तो फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन करोगे तो मिथाइल क्लोराइड के साथ रिएक्शन करवाया गया है in the presence of anhydrous AlCl3, यही है ना। तो इसके केस में अब क्या है, AlCl3 Cl माइनस को निकालेगा, मतलब आपको पता है कि मैकेनिज्म यहां पर होता है ESR, और इलेक्ट्रोफाइल का काम इसके केस में कौन करेगा बच्चों, मिथाइल कार्बोकैटायन करेगा। तो AlCl3 Cl माइनस को निकाल करके मिथाइल कार्बोकैटायन बना दिया, उसी को बेंजीन के ऊपर जब तुम अटैक कराते हो तो ये सबसे पहले अब जो फॉर्मेशन करता है उसको हम लोग कहते हैं टॉलिन। और आप जानते हो कोई भी एल्काइल बेंजीन, कोई भी एल्काइल बेंजीन जिसके पास एटलीस्ट वन अल्फा एच होता है, यहां अल्फा एच का संख्या कितना है, थ्री, तो इसका ऑक्सीडेशन अगर तुम स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के प्रेजेंस में कर रहे हो तो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के प्रेजेंस में K M N O four, K two C R two seven, ये सब अगर दिया हुआ है, विगरस कंडीशन में ऑक्सीडेशन करते हो तो क्या बनता है, कार्बोक्सिलिक एसिड का फॉर्मेशन करता है, यानी कि इसका आंसर होगा यहां पर बेंजोइक एसिड। इस तरीके से यहां पर आप समझ सकते हो कि सबसे पहले हम लोगों को फिनॉल का रिडक्शन करना है जिंक डस्ट के साथ, जो कि एल्कोहल फिनॉल ईथर चैप्टर में दिया हुआ है एनसीईआरटी में। फॉर्मेशन करेगा बेंजीन, बेंजीन का फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन करोगे methyl chloride in the presence of anhydrous AlCl3, तो फॉर्मेशन करेगा मिथाइल बेंजीन यानी कि टॉलिन। और टॉलिन को जब स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ हीट करोगे तो इसके केस में फॉर्मेशन करेगा कार्बोक्सिलिक एसिड, वो बन जाएगा बेंजोइक एसिड। उम्मीद करता हूं बातें आपको समझ में आ गई होगी। 52 का आंसर हो जाएगा सेकेंड। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों को दिया हुआ है 53। अब 53 बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आपने बनाया क्या, जरूर बनाए होंगे आप लोग। क्या कह रहा है, the alkene on ozonolysis gives propanal and propanone as. अब ऐसा नहीं करना, बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं कि प्रत्येक एल्कीन को बारी बारी से उसको यहां पर ओजोनालिसिस करके चेक करते हैं। ऐसा नहीं करने का, मैं आपको शॉर्टकट तरीका बताता हूं। एक क्या दिया हुआ है, प्रोपेनल, तो प्रोपेनल पहले लिख दो। प्रोपेनल का मतलब हो गया ये थ्री कार्बन का होगा यहां पर पेरेंट चेन, इसमें ओ, एक होगा एल्डिहाइड। इस तरीके से पहले हम लोगों ने बना लिया प्रोपेनल। उसके बाद किसके साथ रिएक्शन करने के लिए कह रहा है, प्रोपानोन। प्रोपानोन का मतलब क्या हो गया, एसीटोन। तो ये ले लिया हम लोगों ने प्रोपानोन यानी कि एसीटोन। ओके, एक ले लिया प्रोपेनल। अब इसमें से आप क्या करो ना, O2 निकाल दो, दोनों में से O को निकाल दो और कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के साथ ऐड कर दो। तो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड जहां से O निकाले हो वहीं से ऐड कर दो। तो C H Three C H two, उसके बाद यहाँ पर सी एच, और फिर यहाँ पर क्या हो गया सी, और सी के साथ यहाँ पर कितने मिथाइल हैं, तो दो मिथाइल इसके साथ हमने ऐड कर दिया। ऐसा देखो तो कोई ऑप्शन है क्या, ऐसा कोई ऑप्शन है? देखो ना, इसके केस में C H three C H two C H double bond C के साथ C H three C H three, यही तो आंसर आ गया, यानी कि फर्स्ट आंसर आ जाएगा। वैसे भी तुम देखो यहाँ पर जो ओजोनालिसिस का तरीका देखते हो, यहाँ पर इसको अगर आप ब्रेक करते हो, दोनों साइड अगर ओ को डालते हो इस प्रकार से, तो यहाँ पर एक प्रोपेनल मिलता है, एक प्रोपानोन मिलता है। इसको यहाँ पर करोगे आप तुम डिवाइड, तो देखोगे इसके केस में क्या मिलेगा, दोनों साइड यहाँ पे प्रोपेनल ही मिलेगा। और इसमें देखोगे तो एक साइड मिलेगा दो कार्बन का इथेनॉल, एक मिल जाएगा यहाँ पर प्रोपानोन। इसको अगर यहाँ पे ब्रेक करके देखोगे दोनों साइड, तो यहाँ पर एक मिलेगा इथेनॉल, एक मिलेगा प्रोपेनल। ये भी तरीका है, लेकिन सबसे आसान तरीका है कि जिसको आपको कह रहा है कि बनाना है तो उसको आपस में लिख करके सामने और O2 को बाहर कर दो, जहाँ से O को निकालते हो वहाँ पे कंबाइन कर दो, अपने आप वो स्ट्रक्चर आ जाएगा। मतलब यहाँ पर जो फॉर्मेशन करेगा one two three four five, यानी कि ये जो फॉर्मेशन किया इसका नाम भी आप लोगों को आना चाहिए टू मिथाइल, है ना, one two three four five, two methyl two pentane, यही है ना, one two three four five. और टू पे डबल बॉन्ड है, टू पे मिथाइल है, टू मिथाइल टू पेंटेन, इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट। उम्मीद करता हूँ बातें आपको समझ में आ गई होगी। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब देखो 53 के बाद 55 नंबर क्वेश्चन, 55 नंबर में कह रहा है propionamide on Hofmann degradation gives. ये तो इतना आसान क्वेश्चन है, कोई भी स्टूडेंट एक नजर में इसको बना देगा। तो प्रोपियोनामाइड कहने का मतलब थ्री कार्बन का पेरेंट चेन होगा, थ्री कार्बन का पेरेंट चेन दिखा दो, उसके पास एक एमाइड होगा, ये प्राइमरी एमाइड है, है ना। और इसका हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन है, यानी कि B R two plus N O H, ये सब ले लो, इसको आप हीट करो स्लोली। तो क्या होता है, जितने कार्बन का ये प्राइमरी एमाइड होता है उससे एक कम कार्बन का बनता है यहाँ पे प्राइमरी एमीन। तो ये आपको जो दिया हुआ है ये है प्राइमरी एमाइड, और इस प्राइमरी एमाइड का हम लोग जब हॉफमैन डिग्रेडेशन करेंगे तो यही सी डबल बॉन्ड ओ को यहाँ से हटा दो। जब भी हॉफमैन ब्रोमाइड डिग्रेडेशन की बातें करें, जो बीच में सी डबल बॉन्ड ओ है उसको हटाओ और सी डबल बॉन्ड ओ जिस एल्काइल से अटैच्ड है उसमें जाकर के NH2 को ऐड कर दो। बाद में यहाँ पे Na2CO3 बाहर होता है, NaBr water ये सब बाहर होता है, यानी ओवरऑल CO को हटा करके जो बचता है उसको आप कंबाइंड करके प्राइमरी एमीन का फॉर्मेशन करते हो, इसका नाम क्या होगा, इथाइल एमीन। इस तरीके से यहाँ पर हम लोग कहेंगे 55 का आंसर हो जाएगा सेकंड, क्योंकि ये हॉफमैन ब्रोमाइड डिग्रेडेशन है। जितने कार्बन का एमाइड होगा उससे एक कम कार्बन का प्राइमरी एमीन का फॉर्मेशन करता है। उम्मीद करता हूँ बातें आपको समझ में आ गई होगी क्या मैं कहने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, समझ आ गया आप लोगों को। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, 59 नंबर क्वेश्चन। और 59 नंबर क्वेश्चन जहाँ मुझे दिख रहा है यह है कैनिजारो रिएक्शन। और कैनिजारो रिएक्शन आप लोग जानते हो बहुत अच्छे तरीके से। एक दिया हुआ है मिथेनल, मिथेनल सबसे पहले हम लोग कहते हैं फॉर्मल्डिहाइड को, एक कार्बन का पेरेंट चेन है। उसके बाद इसको करना क्या है, कॉन्सेंट्रेटेड अल्कली के साथ इसको हीट करना है। तो बच्चों जानते हो कि कोई ऐसा एल्डिहाइड जिसके पास अल्फा एच नहीं है, तो अल्फा एच अगर नहीं है तो वहाँ पर होता है कैनिजारो रिएक्शन। और क्या होता है, यहाँ पे दो मॉलिक्यूल का इस्तेमाल होता है, दो मॉलिक्यूल का इस्तेमाल होता है तो एक मॉलिक्यूल ऑक्सीडाइज करके बनाता है सॉल्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड और एक मॉलिक्यूल रिड्यूस करके बनाता है प्राइमरी अल्कोहल। यानी कि यहाँ पर होता है डिसप्रोपोर्शनेशन रिएक्शन होता है, यानी कि एक ही मॉलिक्यूल का ऑक्सीडेशन उसी का रिडक्शन, सेल्फ ऑक्सीडेशन और रिडक्शन होगा। तो एक फॉर्मल्डिहाइड ऑक्सीडाइज करके पहले कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट होगा, लेकिन मीडियम कैसा है, बेसिक। तो बेसिक मीडियम में कभी भी तुमको सॉल्ट के रूप में मिलेगा, क्योंकि प्योर एसिड मिलेगा नहीं, तो पोटासियम फॉर्मेट हो जाएगा और साथ में एक मॉलिक्यूल इसका रिड्यूस करेगा। तो रिडक्शन का मतलब होता है एडिशन ऑफ हाइड्रोजन। तो दो हाइड्रोजन यहाँ पहले से था, एक हाइड्रोजन और ऐड करोगे सी एच थ्री हो जाएगा, एक ओ से जोड़ोगे तो मिथेनॉल हो जाएगा। तो देखो तो कोई ऐसा ऑप्शन है क्या, एक मिथेनॉल होना चाहिए, एक पोटासियम फॉर्मेट होना चाहिए। बच्चों इसी का जो नाम होता है ना, फॉर्मिक एसिड का जो सॉल्ट हो गया, इसको कहा जाता है पोटासियम फॉर्मेट, और ये जो यहाँ पर बना हुआ है इसको कहा जाता है मिथेनॉल। तो सेल्फ ऑक्सीडेशन रिडक्शन इसको हम लोगों ने कर दिया, यानी कि मिथेनॉल और पोटासियम फॉर्मेट का फॉर्मेशन करेगा। 59 का आंसर हो जाएगा सेकेंड। और कोई तो होगा ना, इथाइल अल्कोहल तो बनेगा नहीं ना, इथाइल अल्कोहल कैसे बन सकता है, क्योंकि यहाँ पर तो एक ही कार्बन का मिथेनॉल है, तो मिथेनॉल से मिथेनॉल बनेगा और फॉर्मिक एसिड का सॉल्ट पोटासियम फॉर्मेट बनेगा। उम्मीद करता हूँ बातें आपको समझ में आ गई होगी और जरूर आपने इसको बनाया होगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। ओके, अब आते हैं 63 नंबर क्वेश्चन। अरे वाह, ये तो बहुत आसान है, डायरेक्ट एनसीईआरटी से लिया हुआ है। वहाँ पे खाली आर है, आर की जगह पे यहाँ पे, अ, लगा दिया गया है मिथाइल और, अ, बना दिया गया है क्वेश्चन को। तो इथेनोइक एसिड, उसको P2O5 के साथ हीट किया गया, क्या होगा, डिहाइड्रेशन। इथेनोइक एसिड सबसे पहले हम लोग देखते हैं कहते किसको है। तो इथेनोइक एसिड का मतलब हो गया COOH, ये हो गया ना, आर के जगह पे बोला ना खाली इथाइल यहाँ पर ऐड किया गया है और कुछ भी नहीं, तो ऐसा ही किया गया है, ये ले लिया गया इथेनोइक एसिड। तो इसमें जब भी इस प्रकार की रिएक्शन दो, दो मॉलिक्यूल आपको लेना है डिहाइड्रेशन कराने के लिए, और इसको या तो इस प्रकार से लिखे जाते हैं बच्चों जिसमें कि सल्फ्यूरिक एसिड लिखेगा, चाहे सिंपली H प्लस लिख देता है, या फिर यहाँ पे P2O5 लिख देता है इस तरीके से। तो हीट जैसे किया तो आपको समझना है कि यहाँ पे डिहाइड्रेटिंग एजेंट का ये सब काम करता है, डिहाइड्रेशन होगा। तो एक कार्बोक्सिलिक एसिड में से OH माइनस निकालना, दूसरे में से H प्लस निकालना, यानी वाटर बाहर कर देना, और वाटर बाहर करने के बाद इसके केस में जो बचा उसको कंबाइन कर दो। तो C S three C double bond O के साथ यहाँ पर O है, O के साथ यहाँ पर C डबल बॉन्ड O के साथ एक और सी एस थ्री है, बाहर हो गया वाटर। इसी को कहा जाता है एसिटिक एनहाइड्राइड या फिर इसी को कहा जाता है इथेनोइक एनहाइड्राइड। इथेनोइक एनहाइड्राइड इसी को कहा जाता है बच्चों, ठीक है। देखो तो कोई ऐसा आंसर है क्या, मिथेनोइक एनहाइड्राइड तो होगा नहीं क्योंकि इथेनोइक एसिड है, आंसर हो जाएगा इसका इथेनोइक एनहाइड्राइड। प्रोपानोइक भी नहीं होगा क्योंकि प्रोपानोइक तो दिया हुआ है नहीं ऑप्शन में, तो इसका आंसर जो होने वाला है इथेनोइक एनहाइड्राइड। समझ में आ गया आप लोगों को? गुड, वेरी गुड। यानी कि 63 का आंसर हो जाएगा सेकंड।
लिख लिया आप लोगों ने, गुड। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 64। अरे वाह, ये तो बहुत ही आसान है, इससे आसान धरती पे कुछ हो ही नहीं सकता है। तुम देखो कार्बोक्सिलिक एसिड सीनियर है, नंबरिंग उसी कार्बन से होगा जहां पे अटैच्ड है carboxylic acid. 1 2 3 4 5 and 6। किसी भी डायरेक्शंस कर सकते हो, जो मैंने नीचे की तरफ आया ना, तुम चाहो तो 1 2 3 4 5 6 ऊपर की तरफ भी जा सकते हो। नाम क्या होगा? नाम होगा 2 4 6, 2 4 6 ट्राइनाइट्रो बेंजोइक एसिड। हो तो गया, 2 6 गलत है, 2 पे है, 4 पे है, 6 पे है, तो 2 4 6 ट्राइनाइट्रो बेंजोइक एसिड। 64 का आंसर हो जाएगा, 64 का आंसर हो जाएगा सेकंड। उम्मीद करता हूं ये सब क्वेश्चन तो आप लोगों ने बहुत आसानी से बहुत जल्दी फास्ट बना दिया होगा। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, 65 नंबर क्वेश्चन। 65 नंबर क्वेश्चन जो है क्रोमाइल क्लोराइड के साथ रिएक्शन दिया हुआ है पारानाइट्रोटॉलिन। आपको याद आ रहा है ये कौन सा रिएक्शन है? ये एक्चुअल में इटार्ड रिएक्शन है। जैसे आप लोग नहीं पढ़ते हो इटार्ड रिएक्शन, याद है कुछ? इटार्ड रिएक्शन जो पढ़े थे उसी को थोड़ा सा दोहरा देता हूं, बस खाली नाइट्रो बाद में लगा देंगे। ये हम लोगों ने लिया था टॉलिन, इसका रिएक्शन हम लोगों ने कराया था chromyl chloride C R O two, C R O two C L two in the presence of C H two, यानी कि नॉन पोलर सॉल्वेंट, यानी कि, अ, नॉन पोलर सॉल्वेंट सी एच टू या सी सी एल फोर भी ले सकते हो। तो सबसे पहले यहां पर याद है फॉर्मेशन किया था क्रोमियम कॉम्प्लेक्स। क्रोमियम कॉम्प्लेक्स कुछ इस प्रकार से बनता है इसका सी एच, उसके बाद यहां पर O C R O H C L two का होल टू, इसी को हम लोगों ने क्या कहा था क्रोमियम कॉम्प्लेक्स। और इसी क्रोमियम कॉम्प्लेक्स का जब हम लोगों ने एसिडिफिकेशन किया था तो फॉर्मेशन किया था इसके केस में क्या, बेंजल्डिहाइड। यही तो बेंजल्डिहाइड का फॉर्मेशन होता है टॉलिन से, इसी को तो इटार्ड रिएक्शन हम लोगों ने कहा था। अब इसमें सिर्फ क्या किया है कि पारा पोजीशन पे NO2 को ऐड कर दिया है, तो पारा पोजीशन पे NO2 को सिर्फ ऐड कर दो, तो पारा पोजीशन पे जब NO2 को सिर्फ ऐड कर दोगे इसका मतलब इसमें नाम हो जाएगा पारा नाइट्रो बेंजल्डिहाइड, यानी कि 4 नाइट्रो बेंजल्डिहाइड। कोई ऐसा ऑप्शन है क्या, 4 नाइट्रो बेंजल्डिहाइड? इसका आंसर हो जाएगा 65 का आंसर हो जाएगा थर्ड। ये बच्चों इटार्ड रिएक्शन ही है, बस यहां पर पारा पोजीशन पे एक नाइट्रो को लगा दिया तो कोई दिक्कत नहीं है, उसका कुछ नहीं होने वाला है नाइट्रो का, ठीक है। तो क्रोमाइल क्लोराइड के प्रेजेंस में सिर्फ ये जो टॉलिन का मिथाइल है उसमें से दो एच को हटा करके और, अ, यहां पर पहले क्रोमियम कॉम्प्लेक्स बना लेते हैं, O C R O H C L two का होल टू। ये भी याद रखोगे, ये भी पूछा हुआ है नीट में क्वेश्चन और पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट ये सब होता है टर्म इंटरमीडिएट खास करके। और जब उसका हाइड्रोलिसिस करते हैं तब बेंजल्डिहाइड का फॉर्मेशन करता है। आंसर हो जाएगा थर्ड, 4 नाइट्रो बेंजल्डिहाइड। ओके, आगे की तरफ चले। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है 72, the increasing order of acidic strength of the following compound. अब तुम देखो ये तो 63 समझ गया, 60, 63 हो गया हम लोगों का, 64 हो गया, 65 हो गया, उसके बाद डायरेक्ट आते हैं 72, the increasing order of acidic strength of the following compounds बना सकते हैं, बहुत ही आसान है।
जैसे आप देखो ये दिया हुआ है ऑर्थो पे पहले NO2, तो ऑर्थो पे NO2 का पहले इफेक्ट ले लो, कौन सा होता है, माइनस एम माइनस आई। पारा पे भी ले लो तो पारा पे कौन सा होता है, माइनस एम माइनस आई। उसके बाद मेटा पे कौन सा इफेक्ट होता है, तो मेटा पे होता है ओनली माइनस आई। बच्चों इस बात को पहले ध्यान रखना, सिर्फ ओनली माइनस आई होता है, इसलिए पहले तो तुम इफेक्ट को प्रायोरिटी देते हो, पहले तुम इफेक्ट को प्रायोरिटी देते हो। बहुत सारा स्टूडेंट यहाँ पे कंफ्यूजन में गलती कर देता है कि सोचता है यहाँ पे तो इंट्रामोलिकुलर एच बॉन्ड बनता है जिसके कारण कि इसका एसिडिक स्ट्रेंथ कम हो जाएगा मेटा से भी। अरे नहीं, पहला प्रायोरिटी हम लोग देते हैं इफेक्ट को। जब यहां भी माइनस एम माइनस आई, यहां भी माइनस एम माइनस आई, तो जानते हैं कि अब मेसोमेरिक इफेक्ट डोमिनेंट होता है इंडक्टिव पे, तो उसके आधार पर जब मेसोमेरिक इफेक्ट दोनों जगह सेम ही लगेगा तब यहां पर हम लोग देखते हैं कि माइनस आई तो ज्यादा लग रहा है फर्स्ट में, माइनस आई फर्स्ट में ज्यादा लग रहा है क्योंकि डिस्टेंस कम है, और फोर में तो कम लग रहा है, माइनस आई डिस्टेंस ज्यादा है, तो होना चाहिए था ज्यादा एसिडिक कौन, फर्स्ट, क्योंकि डिस्टेंस कम है NO2 का, माइनस आई ज्यादा लगता है तो ज्यादा एसिडिक होना चाहिए था ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल, लेकिन होता नहीं है। ज्यादा एसिडिक कौन होता है, पारानाइट्रोफिनॉल, क्योंकि यहां पर बनता है इंट्रामोलिकुलर एच बॉन्ड, जिसके कारण थोड़ा सा H प्लस रिलीज करने का टेंडेंसी कम हो जाता है, ठीक है। तो पीके का वैल्यू हम लोगों को एल्कोहल फिनॉल ईथर चैप्टर में इसके बॉक्स में दिया हुआ है, वहां से भी आप लोग देख सकते हो डेटा इसका। तो सबसे ज्यादा एसिडिक यहां पर जो हो जाएगा वो तो टू होगा, और उसके बाद होगा वन, उसके बाद फोर, और सबसे कम एसिडिक जो हो जाएगा थर्ड। तो देखो तो सबसे कम एसिडिक थर्ड, उसके बाद यहां पर हो जाएगा तुमको फोर, फोर के बाद होगा वन, और सबसे ज्यादा एसिडिक यहां पर होगा टू। ऐसा कोई ऑप्शन है क्या? ऐसा कोई ऑप्शन है क्या? सबसे कम यहां पे थ्री, उसके बाद फोर, उसके बाद वन, उसके बाद टू, ये हो जाएगा थर्ड। बात समझ आया क्या? बात समझ आया? आप सबसे पहले कहोगे कि इसमें माइनस एम माइनस आई दोनों में जब इफेक्ट सेम हो गया, इफेक्ट जब सेम हो जाए तब हम लोग प्रायोरिटी देते हैं कि इंट्रामोलिकुलर एच बॉन्ड के कारण एसिडिक स्ट्रेंथ घटा। लेकिन जब यहां मेसोमेरिक इफेक्ट लग रहा है माइनस एम और यहां पे सिर्फ माइनस आई लग रहा है, तो जहां मेसोमेरिक इफेक्ट लग रहा है भले वहां पे इंट्रामोलिकुलर एच बॉन्ड बन रहा हो, लेकिन वो ज्यादा ही एसिडिक होगा माइनस एम लगने के कारण, जहां माइनस आई लग रहा है सिर्फ उसके रिस्पेक्ट में, ठीक है। और जब इसके केस में माइनस एम माइनस आई दोनों में कॉमन हो गया तब कहते हैं कि ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल में इंट्रामोलिकुलर एच बॉन्ड बनता है, जिसके कारण उसका एसिडिक स्ट्रेंथ कम हो जाता है। लेकिन पहला प्रायोरिटी आपको जो इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट है वो इफेक्ट को ही आपको देना है, माइनस एम डोमिनेंट होगा माइनस आई के ऊपर, ठीक है। इस तरीके से निकालोगे तुम एसिडिक स्ट्रेंथ। उम्मीद करता हूं ये आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। और यहां पे कोई एक्सेप्टर नहीं लगा हुआ है और यहां पे एक्सेप्टर लगा हुआ है NO2, जो कि कम से कम माइनस आई तो लगा रहा है, तो माइनस आई के कारण भी एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ता है, इसलिए सबसे कम एसिडिक होगा यहां पे थर्ड। उम्मीद करता हूं ये बात आप समझ गए होंगे, ठीक है, जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं। अब देखो 72 का तो हो गया, थर्ड आंसर हो गया <clears throat> थ्री फोर वन टू। ओके, अब आते हैं 73 number, the carbonyl compound have maximum reactivity towards nucleophile. बच्चों आप लोग जानते हो, क्या जानते हो? न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। न्यूक्लियोफाइल के साथ यहां पे कह रहा है रिएक्टिविटी ना, मतलब आपको निकालना है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। तो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन का जो रेट होता है इनवर्सली प्रोपोर्शनल किसके, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है स्टेरिक हिंड्रेंस के। बस इतना ही तो काम करना है आपको। इनवर्सली प्रोपोर्शनल स्टेरिक हिंड्रेंस, क्योंकि कम रिपल्सन होगा तभी तो आसानी से न्यूक्लियोफाइल ऐड होगा ना। अब आप यहाँ पे देखो, एक दिया हुआ है सबसे पहले एसिटोफेनॉन। तो एसिटोफेनॉन हम लोग किसको कहते हैं? एसिटोफेनॉन का मतलब हो गया सी डबल बोन ओ के साथ सी एस थ्री, एक तरफ फिनाइल एक तरफ मिथाइल। सेकंड में दिया हुआ है पेंटेन टू ऑन थ्री ऑन, तो पेंटेन थ्री ऑन कहने का मतलब ये हो गया सी डबल बोन ओ और दोनों साइड यहाँ पे इथाइल लगा दो, मतलब one two three four five, ये हो गया पेंटेन थ्री ऑन। उसके बाद दिया हुआ है थर्ड में एसीटोन, तो एसीटोन ऐसा होता है, इसको हम लोग कहते हैं एसीटोन। उसके बाद फोर्थ में दिया हुआ है एसिटल्डिहाइड। कोई भी बच्चा यहाँ पे आसानी से कह सकता है कि न्यूक्लियोफाइल के प्रति जो रिएक्टिविटी होता है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन के रेट में, वो एल्डिहाइड का ज्यादा होता है कीटोन से। क्यों? क्योंकि एल्डिहाइड में कम से कम वन साइड हाइड्रोजन होता है, दूसरे साइड एल्काइल होता है। तो एक साइड जब हाइड्रोजन दिया हुआ है तो वहां पे रिपल्सन क्या होगा, कम होगा थोड़ा सा। लेकिन कीटोन में दोनों साइड एल्काइल होता है, तो कीटोन में दोनों साइड एल्काइल होता है तो रिपल्सन क्या होगा, ज्यादा होगा। यानी कि अगर मैं बातें करूं rate of nucleophilic addition reaction, यहां पे एल्डिहाइड का ज्यादा होगा यानी कि फोर का, उसके बाद फर्स्ट सेकेंड थर्ड तीनों कीटोन है, तब यहां पे रिपल्सन देखो सबसे कम कहां होगा, फोर के बाद रिपल्सन कम होगा यहां पर थर्ड में, उसके बाद होगा टू में, और सबसे ज्यादा रिपल्सन कहां होगा, फर्स्ट में। इस तरीके से न्यूक्लियोफिलिक एडिशन का रेट हो जाएगा four three two four three two, उसके बाद हो जाएगा वन। इस तरीके से तुम यहां पे निकाल सकते हो। अब यहां पर हम लोगों को एक ही चुनना है, यानी कि एसिटल्डिहाइड इसका आंसर हो जाएगा। हमेशा ध्यान रखना, जनरली आपको जितने भी क्वेश्चन पूछा जाता है एल्डिहाइड हमेशा मोर रिएक्टिव होगा कीटोन से। एक मैं ऑर्डर बता देता हूं कि सबसे ज्यादा न्यूक्लियोफिलिक एडिशन में रिएक्टिव होता है फॉर्मल्डिहाइड, उसके बाद एलिफैटिक एल्डिहाइड, उसके बाद होता है एरोमेटिक एल्डिहाइड, फिर होता है एलिफैटिक कीटोन, फिर होता है मिक्स कीटोन, और सबसे कम रिएक्टिव होता है एरोमेटिक कीटोन। इस बात को यहां पर ध्यान रखने की कोशिश करोगे तो इसका आंसर हो जाएगा यहां पे फोर, क्योंकि ये एल्डिहाइड है, कीटोन से ज्यादा रिएक्टिव होता है क्योंकि रिपल्सन कम होता है। उम्मीद करता हूं बातें आपको समझ में आ गई होगी। अब आते हैं 74 नंबर क्वेश्चन, 73 का आंसर हो गया था फोर। अब 74 नंबर में क्या दिया हुआ है, two methyl propane two ol. देखो बच्चों, टू मिथाइल प्रोपेन टू ऑल कहने का मतलब हुआ C S three, C S three, C S three and O H. इसी को हम लोग कहते हैं टू मिथाइल प्रोपेन टू ऑल। इस टू मिथाइल प्रोपेन टू ऑल को अगर हम लोग कॉपर मेटल के साथ 300 डिग्री सेल्सियस पे हीट करते हैं, जानते हो यहां पे क्या होता है, डिहाइड्रेशन हो जाता है पहले, क्योंकि आप लोगों ने पढ़ाई किया है कि जब प्राइमरी अल्कोहल को कॉपर मेटल के साथ हीट करते हैं तो एल्डिहाइड बनता है, सेकेंडरी अल्कोहल को कॉपर मेटल के साथ हीट करते हैं तो कीटोन बनता है, लेकिन टर्सरी अल्कोहल से डिहाइड्रोजिनेशन नहीं होता है, डिहाइड्रेशन होता है, एल्कीन बनता है। तो यहां से OH माइनस हटा दो, यहां से एक H प्लस हटा दो, पहले डिहाइड्रेशन हो जाता है। यही तो है टू मिथाइल, देख सकते हो one two three, two methyl propane two ol. तो यहां पर डबल बॉन्ड बना दो, फिर उसके बाद सी एच थ्री के साथ यहां पर सी एस थ्री कर दो, और ये बन गया इसके केस में आइसोब्यूटीन यानी आइसोब्यूटाइलिन यानी कि टू मिथाइल प्रोपीन। अब इस टू मिथाइल प्रोपीन का रिएक्शन करवा दो किसके साथ तुम, एचबीआर के साथ। एचबीआर के साथ रिएक्शन करवाओगे तो मैकेनिज्म होगा इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन, और लगेगा कौन सा रूल, मार्कोवनिकॉफ्स रूल। तो अकॉर्डिंग टू मार्कोवनिकॉफ्स रूल तुम क्या करो, निगेटिव पार्ट को वहाँ ले जाओ जहाँ पे एच का संख्या कम है, यहाँ तो है ही नहीं, पॉजिटिव पार्ट को वहाँ ले जाओ जहाँ एच का संख्या ज्यादा है, यानी कि C S three, H plus को यहाँ ऐड कर दिया, सी एस थ्री हो गया। यहाँ पर एक सी एस थ्री पहले से है, एक सी एस थ्री और पहले से है, निगेटिव पार्ट को बीच वाले कार्बन पे ला दिए, यही तो फॉर्मेशन कर दिया। तुम देखो तो सेकंड ऑप्शन को, सेकंड ऑप्शन को देखो, यही तो लिखा हुआ है ऐसे करके सी एस थ्री का होल थ्री सी बी आर दिखाई दे रहा है, यही तो है सी एस थ्री का होल थ्री सी बी आर, यानी कि इसका आंसर कौन सा हो जाएगा बच्चों, सेकंड हो जाएगा इसका आंसर। उम्मीद करता हूँ बातें तुमको समझ में आया होगा और जरूर ये सब क्वेश्चन तुमसे बनना चाहिए, ठीक है, और बना भी होगा, ठीक है। अब आगे चलते हैं, ये सेकंड तो आ गया इसका आंसर 74 का सेकंड आ गया। अब नेक्स्ट हम लोग चलते हैं, अ, 74 हो गया, 74 के बाद 75 एसएसएन रीजन का है, बहुत स्मार्ट क्वेश्चन है कि 75 में कह रहा है कि aldehyde is more reactive than ketone. अभी तुरंत आपको बताया ना पीछे क्वेश्चन, वही तो है, aldehyde is more reactive than ketone towards nucleophilic addition reaction. बिल्कुल सही है, एल्डिहाइड ज्यादा रिएक्टिव होता है, ये लिखा हुआ है एनसीईआरटी में भी, एल्डिहाइड कीटोन कार्बनिक एसिड चैप्टर में जब एल्डिहाइड कीटोन का रिएक्शन स्टार्ट किया है वहाँ पे देखोगे पूरा लिखा हुआ है ये सब बात। उसके बाद due to less steric, due to less positive inductive effect and less steric hindrance aldehyde is more reactive than ketone. बिल्कुल सही कह रहा है बच्चों। होता क्या है ना कि दो प्रकार के इफेक्ट प्रभावित करता है rate of nucleophilic addition reaction को। तो rate of nucleophilic addition reaction एक तो होता है स्टेरिक रीजन, स्टेरिक रिपल्सन के आधार पे, तो उसमें कहते हैं इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है किसके, स्टेरिक हिंड्रेंस के। एक तो ये कह देते हो कि स्टेरिक हिंड्रेंस जितना कम होगा न्यूक्लियोफाइल उतने आसानी से ऐड होगा, और जहाँ कहीं पे अगर स्टेरिक हिंड्रेंस सेम है और अगर वेरिएबल है डोनर या एक्सेप्टर ग्रुप, तो डोनर या एक्सेप्टर ग्रुप वेरिएबल है तो rate of nucleophilic addition reaction directly proportional होता है किसके, माइनस आई माइनस एम, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है प्लस आई प्लस एम। क्यों होता है ऐसा समझाता हूँ। ये दो फैक्टर यहाँ पर अफेक्ट करता है rate of nucleophilic addition reaction को। तो कह क्या रहा है, एल्डिहाइड। मान लो कि एल्डिहाइड के जगह पे मैं आपको ऐसा देता हूँ जिसमें कि ये लिया हुआ है एसिटल्डिहाइड, मान लो आर की जगह पे मैंने ले लिया यहाँ पर मिथाइल, और कीटोन ले लिया मैंने, सबसे सिंपलेस्ट एल्डिहाइड ले लेता हूँ यहाँ पर, सॉरी सिंपलेस्ट नहीं है ये तो सिंपलेस्ट होता है फॉर्मल्डिहाइड, यहाँ पर एक एसिटल्डिहाइड लिया और एक कीटोन ले लिया एसीटोन। अब इसमें कंपेयर करो, तुम देखो इसमें क्या है, एक तो रिपल्सन कम है एल्डिहाइड में क्योंकि इसमें एक ही साइड एल्काइल होगा, दूसरे साइड हाइड्रोजन होगा तो रिपल्सन कम होगा, इसमें दोनों साइड एल्काइल है तो रिपल्सन क्या है, ज्यादा है। एक तो ये रीजन हो गया, तो कह रहा है रीजन में लेस स्टेरिक हिंड्रेंस होता है एल्डिहाइड में, ये सही है।
अब यहाँ पे ये जो कह रहा है कि due to less positive inductive effect, सही बात है। होता क्या है, यहाँ पर ये पोलराइज करता है तो डेल्टा माइनस डेल्टा प्लस, यहाँ पे भी डेल्टा माइनस डेल्टा प्लस। बच्चों न्यूक्लियोफाइल क्या होता है, इलेक्ट्रॉन रिच होता है। तो इलेक्ट्रोफाइल सॉरी न्यूक्लियोफाइल जो होता है वो इलेक्ट्रॉन रिच होता है। तो न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रॉन रिच होता है, वो कहाँ अट्रैक्ट फास्ट होगा, वो अट्रैक्ट वहाँ फास्ट होगा जहाँ पे कार्बोनिल कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज का मैग्नीट्यूड ज्यादा होगा। जहाँ कार्बोनिल कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज का मैग्नीट्यूड ज्यादा होगा वहीं पे न्यूक्लियोफाइल का अट्रैक्शन ज्यादा होगा। तो ये जब पोलराइज करता है तो यहाँ पे सिर्फ एक मिथाइल का प्लस आई लग रहा है जो कि कम न्यूट्रलाइज करता है इस प्लस चार्ज को। लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि इसमें दोनों साइड से प्लस आई लग रहा है, तो दोनों साइड से जब मिथाइल है दोनों साइड से प्लस आई लग रहा है, तो जो डेल्टा प्लस यहाँ पे जनरेट हो रहा है उस डेल्टा प्लस के मैग्नीट्यूड को ज्यादा न्यूट्रलाइज कर देता है, जिसके कारण कि न्यूक्लियोफाइल का अट्रैक्शन स्लो हो जाता है। इसलिए सही है यहाँ पे रीजन भी और एग्जैक्ट सही सही एक्सप्लेनेशन भी दे रहा है। तो aldehyde is more reactive than ketone towards nucleophilic addition reaction, ये सही कह रहा है। उसके बाद रीजन में कह रहा है due to less positive inductive effect, यानी लेस पॉजिटिव इंडक्टिव इफेक्ट यानी प्लस आई यहाँ पर कम है, and less steric hindrance, aldehyde is more reactive than ketone, यानी both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of assertion. ये बिल्कुल सही कह रहा है, इसका आंसर यहाँ पर थर्ड होने वाला है बच्चों, बिल्कुल सही यहाँ पे कह रहा है। क्या मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, उम्मीद करता हूँ तुमको समझ में आ गया होगा। तो both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of assertion, बिल्कुल सही है। आगे चलता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ओहो बहुत ही आसान है। एक तो हॉफमैन ब्रोमाइड डिग्रेडेशन है और दूसरा उसमें रिएक्शन दिया हुआ है कार्बाइल एमीन टेस्ट यानी आइसोसाइनाइड टेस्ट। देखो सबसे पहली बात हम लोग देखते हैं बेंजामाइड क्या होता है। तो बेंजामाइड का मतलब ये हो गया सी डबल बॉन्ड ओ और एन एच टू, ये हो गया बेंजामाइड। इस बेंजामाइड का सबसे पहले हम लोगों को क्या करवाना है, हॉफमैन ब्रोमाइड डिग्रेडेशन। अब हॉफमैन ब्रोमाइड डिग्रेडेशन में क्या होता है, सी डबल बॉन्ड ओ को खाली यहाँ पे हटाना है और सी डबल बॉन्ड ओ को हटा करके जो बचा एन एच टू को रिंग के साथ ऐड करना है, बनता है पहले एनिलीन। तो एक कार्बन यहाँ पे घटाना है, यही हो गया बेंजामाइड। अब बेंजामाइड को जब हम लोग हॉफमैन ब्रोमाइड डिग्रेडेशन करेंगे तो इस फिनाइल को सिर्फ एन एच टू से ऐड कर देंगे, बन जाएगा एनिलीन। और एनिलीन का रिएक्शन करवाना है अब क्लोरोफॉर्म के साथ in the presence of alkaline medium. तो जानते हो इसको हम लोग कहते हैं <clears throat> कार्बाइल एमीन रिएक्शन यानी आइसोसाइनाइड टेस्ट। तो क्या होता है, NH2 कन्वर्ट हो जाता है सिर्फ एनसी में, तो एनसी में कन्वर्ट कर दो NH2 को, तो ये एनसी का मतलब हो गया आइसोसाइनाइड या आइसोनाइट्राइल, इसी को कहा जाता है। यानी कि इसका नाम क्या हो गया, फिनाइल आइसोसाइनाइड। ठीक है, तो फिनाइल आइसोसाइनाइड इसका आंसर होगा, ये हो जाएगा सेकंड। कितना आसान है, बहुत ही आसान है। तो फिनाइल आइसोसाइनाइड कैसे बन गया, समझ में आ गया आप लोगों को? ओके, आगे चलता हूँ <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
79 में कह रहा है कि the correct order of reactivity of phenyl magnesium bromide with following carbonyl compound is. अरे फिनाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड के साथ एल्डिहाइड कीटोन का रिएक्शन, यानी फिनाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड कहने का मतलब क्या है, ये ये है एक्चुअल में ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, और ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ क्या होता है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। तो एक्चुअल में यहाँ पे निकालना है rate of nucleophilic addition reaction. तो rate of nucleophilic addition reaction निकालोगे, क्योंकि तुमको पता है कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ जो होता है वो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन होता है, तो ये हो गया ए। उसके बाद एसिटल्डिहाइड, तो एसिटल्डिहाइड कहने का मतलब हो गया C H three C double bond O के साथ एच, ये हो गया बी। और सी है एसीटोन, तो एसीटोन कहने का मतलब हो गया सी डबल बॉन्ड ओ के साथ सी एच थ्री। देखो ना, अभी तुरंत देखे हो, बताया हूँ कि rate of nucleophilic addition reaction जो होता है वो होता है इनवर्सली प्रोपोर्शनल स्टेरिक हिंड्रेंस, यही देखा है ना बच्चों, क्योंकि आपको reactivity order with phenyl magnesium bromide है, और फिनाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड को हम लोग कहते हैं ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, याद रखना। और जब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का रिएक्शन एल्डिहाइड या कीटोन के साथ होता है तो मैकेनिज्म होता है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। और तुम जानते हो कि जब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का रिएक्शन फॉर्मल्डिहाइड के साथ होता है प्राइमरी अल्कोहल, अदर एल्डिहाइड के साथ होता है सेकेंडरी अल्कोहल, कीटोन के साथ होता है टर्सरी अल्कोहल, ये सब पढ़े हो। अब यहाँ पर तुम कहोगे इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है स्टेरिक हिंड्रेंस का, तो सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन होगा, बी, क्योंकि पता है बी है एल्डिहाइड और ए और सी क्या है <clears throat> कीटोन, और एल्डिहाइड हमेशा ज्यादा रिएक्टिव होता है कीटोन से न्यूक्लियोफिलिक एडिशन में, तो बी होगा मोर रिएक्टिव। उसके बाद दोनों कीटोन है तो स्टेरिक हिंड्रेंस देखो तो सी होगा, और सबसे कम रिएक्टिव ए होगा क्योंकि स्टेरिक हिंड्रेंस वहाँ पे सबसे ज्यादा है, ठीक है। और पॉजिटिव चार्ज का मैग्नीट्यूड भी कार्बन कार्बन के ऊपर सबसे कम होगा, तो बी सी ए, कोई है ऐसा आंसर? ए बी सी है, सी बी ए है, बी सी ए, बिल्कुल थर्ड इसका आंसर हो जाएगा बच्चों। देख लो, कुछ भी तुम यहाँ पर आसानी से इसको बना सकते हो, क्वेश्चन में कहीं पे दिक्कत है ही नहीं इसके केस में, ठीक है। तो बी सी ए आ गया, बी सी ए यानी थर्ड आंसर हो जाएगा। गुड। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। <clears throat> नेक्स्ट आपको दिया हुआ है 80 नंबर क्वेश्चन, जिसमें कि कह रहा है कि the maximum decarboxylation occurs in. देखो जब भी तुमको पूछा जाए रेट ऑफ डीकार्बोक्सिलेशन, तो रेट ऑफ डीकार्बोक्सिलेशन जो होता है, rate of decarboxylation directly proportional होता है stability of, stability of carbanion intermediate, ये होता है इसके केस में, इस बात को ध्यान रखना। अब हम लोगों को देखना क्या है, जहाँ कार्बोक्सिलिक एसिड अटैच्ड है वहीं पे बनाओ तुम कार्बोएनायन इंटरमीडिएट। देखो जैसे ऊपर थोड़ा लिखता हूँ, ये दिया हुआ है C S three C double bond O के साथ ओ एच, ये एसिटिक एसिड। तो क्या करना बच्चों, यहाँ से H plus निकाल करके यहाँ पे बना दो कार्बोएनायन। शॉर्ट का तरीका बता रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। C S three minus C O two यहाँ से बाहर करो। जिस कार्बन पे कार्बोक्सिलिक एसिड अटैच्ड है वहीं पे तुम बनाओ पहले कार्बोएनायन इंटरमीडिएट। बस एक ही काम तो हमको करना है। अब यहाँ पर भी H plus निकलेगा, बनेगा पहले C six H five minus और यहाँ पर CO2 बाहर होगा। अब उसके बाद थर्ड ऑप्शन में क्या दिया हुआ है, C six H five C H two and C double bond O के साथ ओ एच। अब इसके केस में भी तुम क्या करोगे, ये डोनेट करेगा, ये एक्सेप्ट करेगा, तो बनेगा C six H five C H two minus, बाहर कर दो सी ओ टू, ठीक है। और एक फोर ऑप्शन है जिसमें कि हम लोगों को दिया हुआ है C H three C double bond O, उसके बाद सी एच टू है, सी डबल बॉन्ड ओ के साथ ओ के साथ एच है। अब इसमें भी कर दो डिकार्बोक्सिलेशन, यहाँ पर H plus निकलेगा और इसके केस में सी एच टू माइनस बनेगा, तो C H three C double bond O और यहाँ पर बनेगा सी एच टू माइनस। देखो तो बच्चों, सबसे ज्यादा स्टेबल कार्बोएनायन कौन सा है? जिसका कार्बोएनायन सबसे ज्यादा स्टेबल होगा उसी का रेट ऑफ डिकार्बोक्सिलेशन ज्यादा होगा। मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब यहाँ रेजोनेंस होगा तो यहाँ रेजोनेंस होगा तो निगेटिव चार्ज कहाँ जाएगा? ऑक्सीजन पे जाएगा। तो ऑक्सीजन पे जब जाएगा तो negative charge present on more electronegative atom are more stable, जबकि फिनाइल के साथ जब रेजोनेंस होगा तो निगेटिव चार्ज कार्बन पे जाएगा जिसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होता है। और ऐसे भी तुम जानते हो ये सी डबल बॉन्ड ओ है, यहाँ ऑक्सीजन एक्सेप्टर है, जबकि फिनाइल में carbon carbon double bond acceptor है, तो सी डबल बॉन्ड ओ का जो माइनस एम होता है वो ज्यादा होता है। बच्चे अक्सर यहाँ कंफ्यूज कर जाते हैं सिर्फ नंबर ऑफ पाई बॉन्ड देख करके, नहीं, यहाँ पर देखोगे कि निगेटिव चार्ज रेजोनेंस करने के बाद मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम ऑक्सीजन पे जाने वाला है, और यहाँ पर फिनाइल के अंदर भले थ्री पाई बॉन्ड है लेकिन कार्बन के ऊपर जाने वाला है, और वैसे भी माइनस एम इफेक्ट फिनाइल का कम होता है, ठीक है, क्योंकि पाई बॉन्ड एरोमेटिसिटी में इन्वॉल्व होता है तो माइनस एम इफेक्ट कम होता है फिनाइल का, और यहाँ सी डबल बॉन्ड ओ का ज्यादा होता है। यही कारण है कि सी डबल बॉन्ड ओ के साथ जब रेजोनेंस करता है नेगेटिव चार्ज वो ज्यादा स्टेबलाइज्ड होता है। एक तो माइनस एम ज्यादा होता है फिनाइल के रिस्पेक्ट में, दूसरी बात यहाँ पे नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन के ऊपर जाता है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पे जाता है, इसलिए सबसे ज्यादा स्टेबल कार्बोएनायन होगा फोर का, इसलिए, इसलिए इसका आंसर कौन सा होगा? फोर। ध्यान रखना बच्चों, इसका आंसर तुम लोगों को पूछे तो इसका आंसर होने वाला है फोर, क्योंकि फोर वाले का कार्बोएनायन इंटरमीडिएट सबसे ज्यादा स्टेबल होने वाला है। उम्मीद करता हूँ बातें तुमको समझ में आ गई होगी कि मैं समझाने की क्या कोशिश कर रहा हूँ। जहाँ कहीं इस प्रकार से डिकार्बोक्सिलेशन का रेट पूछे तो कार्बोक्सिलिक एसिड जिस कार्बन पे अटैच्ड है, जैसे मैंने आपको कार्बोएनायन बनाना सिखाया है, बनाओ कार्बोएनायन और देखो किसका स्टेबल ज्यादा कार्बोएनायन है। और याद रखना सी डबल बॉन्ड ओ के साथ जब ये रेजोनेंस कर रहा है ज्यादा स्टेबल होगा कार्बोएनायन कंपेयर टू फिनाइल, ठीक है, इसलिए यहाँ पर आंसर दे रहा होगा आपको फोर। समझ में आ गया। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। 80 नंबर क्वेश्चन हम लोगों का हो गया। 80 के बाद 81, the compound which undergo both Cannizzaro and aldol reaction. ये एक एक्सेप्शनल क्वेश्चन है बच्चों। ये आइसोब्यूटाइल्डिहाइड के बारे में आपको पढ़ाया गया था क्लासरूम में। ये जो दिया हुआ है इसको हम लोग कहते हैं आइसोब्यूटायरल्डिहाइड, ध्यान रखना, इसी को हम लोग कहते हैं आइसोब्यूटायरल्डिहाइड। और यही एक ऐसा कंपाउंड है जो कि अगर तुम डाइल्यूट अल्कली लेते हो तो डाइल्यूट अल्कली के प्रेजेंस में होता है एल्डोल रिएक्शन, डाइल्यूट अल्कली के प्रेजेंस में होगा एल्डोल रिएक्शन, और अगर कॉन्सेंट्रेटेड अल्कली दिया हुआ रहता है तो वहाँ पे कैनिजारो होता है। तो यही एकमात्र ऐसा एल्डिहाइड है जो अल्फा एच एक है लेकिन फिर भी वहाँ पे कैनिजारो रिएक्शन हो जाता है। और आपको एक एक्सेप्शन और बताया गया था क्लोरल के बारे में, ट्राइक्लोरोएसिटल्डिहाइड जो क्लोरल होता है वहाँ पे अल्फा एच नहीं होता है, लेकिन अल्फा एच नहीं होने के बावजूद भी वहाँ पर नहीं होता है कैनिजारो। तो एक बताया था क्लोरल जहाँ अल्फा एच नहीं था फिर भी नहीं हो रहा था कैनिजारो, और यहाँ पर एक ऐसा है जहाँ अल्फा एच एक होता है फिर भी होता है कैनिजारो रिएक्शन। तो यही है जहाँ डाइल्यूट के प्रेजेंस में एल्डोल रिएक्शन होगा और कॉन्सेंट्रेटेड अल्कली के प्रेजेंस में यहाँ पर हो जाता है कैनिजारो रिएक्शन। तो इसका आंसर होगा आइसोब्यूटाइल बाद में की सेकेंड फॉर्मल्डिहाइड है और थर्ड बेंजल्डिहाइड है, दोनों में कैनिजारो होगा, और एसिटल्डिहाइड है फोर में, यहाँ पर एल्डोल रिएक्शन या एल्डोल कंडेंसेशन होगा। उम्मीद करता हूँ बातें आपको समझ में आ गई होगी। ठीक है, आगे की तरफ चलते हैं। <clears throat> 81 का आंसर हो जाएगा फर्स्ट। अब आते हैं 82 नंबर क्वेश्चन। तो 82 में हमको कह रहा है कि एक नाइट्राइल दिया हुआ है और एल्डिहाइड बनाना है। अरे ये तो स्टीफन रिएक्शन है। स्टीफन रिएक्शन यहाँ पे आप लोगों ने खूब पढ़ाई किया है कि स्टीफन रिएक्शन में हम लोगों ने पढ़ा है कि जब नाइट्राइल्स का हम लोग रिडक्शन करते हैं तो नाइट्राइल्स का जब हम लोग रिडक्शन करते हैं तो होता क्या है, पहले stannous chloride S N C L two plus S C L, ये हो गया स्टेनस क्लोराइड के साथ रिडक्शन करते हो तो बनता है पहले इमीन, नहीं तो C H three C H two C H double bond N H, इसको कहा जाता है इमीन। और इस इमीन का हम लोग क्या करते हैं, हाइड्रोलिसिस, यानी कि बॉयल करते हैं वाटर के साथ। अब जैसे ही तुम बॉयल करते हो इसको वाटर के साथ, तो आपको शॉर्टकट तरीका बताता हूँ इसका। जितना बॉन्ड है उतना OH कार्बन से ऐड करोगे। इसको ब्रेक कर दो, पहले दो बॉन्ड है, दो माइनस लाओ तो दो कार्बन प्लस लाओ, जितना बॉन्ड उतना प्लस आएगा, लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव कार्बन पे और मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पे माइनस चार्ज। वाटर यहाँ पर ले लोगे दो मॉलिक्यूल, जितना यहाँ पर दिया हुआ है बॉन्ड उतना वाटर मॉलिक्यूल ले लो, ये शॉर्टकट तरीका बता रहा हूँ। अब OH माइनस को क्या करो, ऐड कर दो CH2 plus के साथ, तो जितना प्लस चार्ज है उतना OH को मैंने ऐड कर दिया। <clears throat> जैसे तुमने ऐड किया तो एक कार्बन पे एक से ज्यादा OH अनस्टेबल होता है, तो OH माइनस और H प्लस, H2O बाहर कर दो। H2O बाहर करने के बाद जो बचा CH3 CH2 C double bond OH, <laughs> यानी कि प्रोपेनल का फॉर्मेशन कर देगा। तो बच्चों इसका आंसर कौन सा होगा, फर्स्ट, यानी कि ये स्टीफन रिएक्शन में आएगा, ठीक है ना। बाद बाकी और तो जानते हो किसी के द्वारा एल्डिहाइड का फॉर्मेशन होगा नहीं, इसका आंसर हो जाएगा 82 का फर्स्ट। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 83, benzene react with carbon monoxide and hydrogen chloride. Okay, ये भी रिएक्शन हमको लगता है कहीं पे आप लोगों ने पढ़ा है, बिल्कुल एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, बिल्कुल पढ़ाई किया है। सबसे पहले हम लोगों ने ले लिया बेंजीन, और बेंजीन का रिएक्शन इसमें करवाया जा रहा है कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ in the presence of hydrochloric acid and Anhydrous AlCl3 and cuprous chloride, यही होता है ना। इसको कहते हैं गेटरमैन कोच रिएक्शन। तो गेटरमैन कोच रिएक्शन के गेटरमैन कोच रिएक्शन में क्या बनता है? बेंजल्डिहाइड का फॉर्मेशन होता है। एल्डिहाइड के प्रिपरेशन का मेथड है, आप लोगों ने पढ़ा होगा, एनसीईआरटी में डायरेक्ट ये दिया हुआ है कि benzene react with carbon monoxide and hydrogen chloride in presence of anhydrous AlCl3, it gives benzaldehyde. और इस रिएक्शन को हम लोग कहते हैं गेटरमैन कोच रिएक्शन कहते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा 83 का आंसर हो जाएगा फर्स्ट। उम्मीद करता हूं बातें आपको समझ में आ गई होगी। अब देखो ये गेटरमैन कोच रिएक्शन एनसीईआरटी में दिया हुआ है, उसको आप जरूर पढ़िएगा। नेक्स्ट यहां से आते हैं 84 नंबर क्वेश्चन। 84 में फिर से आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर है। हम लोगों को मालूम है सीनियर होता है कार्बोक्सिलिक एसिड, तो 1 2 3 4 5 6 हो गया। अल्फाबेटिकली लिख दो, यानी कि 2 amino 4 hydroxy benzoic acid, इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? <clears throat> यही फर्स्ट तो हो जाएगा, 2 एमिनो 4 हाइड्रोक्सी, और कोई तो है नहीं, 2 एमिनो 4 हाइड्रोक्सी बेंजोइक एसिड, बात खत्म। ये भी आसान क्वेश्चन है, 84 का आंसर हो गया हम लोगों को फर्स्ट। अब नेक्स्ट आते हैं question number 86, the gamma methyl, gamma methyl cyclohexane carbaldehyde. देखो बच्चों, जब भी एलिसाइक्लिक रिंग के साथ अगर एल्डिहाइड अटैच्ड है तो उसको कार्बल्डिहाइड बोलते हैं। जिस कार्बन पे अटैच्ड है एल्डिहाइड उसको कहेंगे अल्फा, उसके बाद वाले को बीटा, उसके बाद वाले को क्या कहेंगे गामा। तो जिस कार्बन पे एल्डिहाइड अटैच्ड है उसको अल्फा कहेंगे, बाद वाले को बीटा, उसके बाद वाले को गामा। तो यही तो एकमात्र ऑप्शन दिख रहा है मेरे को जहां इसको हम लोग कहते हैं gamma methyl, gamma methyl cyclohexane carbaldehyde, यही कंपाउंड है, बात खत्म। कितने आसानी से तुम इसको बना सकते हो। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ लेके चलता हूं, 87। 87 में कह रहा है कि propanal plus methanal dilute OH minus, मतलब क्या है ये क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन। तो जब क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन दिया हुआ है, एक है प्रोपेनल जिसके पास अल्फा एच है और दूसरा है मिथेनल जिसके पास अल्फा एच नहीं है। तो बच्चों इस प्रकार के क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन में क्रॉस वाला प्रोडक्ट हो जाएगा मेजर। अब क्रॉस वाला जब मेजर होगा तो करना क्या, जो हम लोगों को दिया हुआ है यहां पर, जो हम लोगों को दिया हुआ है सबसे पहले प्रोपेनल और एक दिया हुआ है मिथेनल। तो क्या करता हूं, पहले ले लेता हूं मैं प्रोपेनल। प्रोपेनल में से क्या करो ना, दो अल्फा एच को निकालो। प्रोपेनल में से दो अल्फा एच को निकालो, क्योंकि अल्फा एच सिर्फ इसी में है, अल्फा एच सिर्फ प्रोपेनल में है। तो जिसमें अल्फा एच नहीं है मिथेनल, उसमें से निकालो ऑक्सीजन को, जिसमें अल्फा एच नहीं है उसमें से निकालो मिथेनल में से ऑक्सीजन को, और जिसमें अल्फा एच है उसमें से निकाल दो अल्फा हाइड्रोजन को। तो जानते हो ये हो गया प्रोपेनल। बच्चों यही तो हो गया प्रोपेनल। डायरेक्ट शॉर्टकट तरीका में बनाओ, क्योंकि रिएक्शन में हीट लिखा हुआ है, हीट लिखा हुआ है तो डायरेक्ट वाटर निकाल दो। तो जिसमें अल्फा एच है प्रोपेनल में, वहां से निकालो दो अल्फा एच, यही तो अल्फा है। और मिथेनल में अल्फा एच है ही नहीं, तो डायरेक्ट वहां से निकालेंगे ऑक्सीजन, और जो बचा उसको ऐड कर दो। तो क्या बचा इसके केस में बच गया CH2, हो गया ना, मिथेनल से आ गया CH2, O का लॉस हुआ।
फिर यहाँ पे दो एच निकालो, इसके साथ डबल बॉन्ड सी के साथ सी एच थ्री हो गया, और फिर इसके बाद यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ के साथ एच आ गया, वाटर डायरेक्ट यहाँ से बाहर कर दो, एक लाइन में आंसर आ गया, देख लो। तो प्रोपेनल से दो अल्फा एच निकाल दो, मिथेनल से ओ निकाल दो <clears throat> और इसको ऐड कर दो, तो देखो तो कोई ऐसा ऑप्शन है क्या? ऐसा ऑप्शन फर्स्ट तो होगा नहीं, सेकेंड भी नहीं होगा, थर्ड भी नहीं होगा, इसका आंसर यहाँ पे हो जाएगा फोर। तो मैच करा लो कैसे, मिथाइल है, यहाँ मैंने नी-, नीचे लिख दिया है मिथाइल को, फिर एक सी है, ये डबल बॉन्ड सी एच टू हमने लेफ्ट में लिखा है, वो नीचे यहाँ पे कर दिया है, फिर उसके बाद सी डबल बॉन्ड ओ एच ये दिया हुआ है, इस तरीके से इसका आंसर आ जाएगा यहाँ पर फोर। उम्मीद करता हूँ बातें समझ में आ गई होगी आप लोगों को, ठीक है। <clears throat> अब देखो क्वेश्चन नंबर 90, 90 में कह रहा है कि the decreasing order of acidic strength is, बहुत ही आसान क्वेश्चन है बच्चों, बहुत ही ज्यादा आसान क्वेश्चन है। कैसे? सबसे पहले एक मेरे को दिया हुआ है बेंजोइक एसिड, इससे आसान आपने कभी कुछ नहीं देखा होगा। यह है बेंजोइक एसिड और उसके बाद है फोर नाइट्रो बेंजोइक एसिड। तुम जानते हो फोर नाइट्रो बेंजोइक एसिड कहने का मतलब ये पारा पोजीशन पे नाइट्रो है, तो पारा पोजीशन पे नाइट्रो कौन सा इफेक्ट शो करता है? Minus M minus I both लेते हैं, डोमिनेंट माइनस एम होगा। उसके बाद सी नंबर में देखो, सी नंबर में क्या दे रहा है, थ्री फोर डाइनाइट्रो बेंजोइक एसिड, एक है थ्री पे नाइट्रो और एक है फोर पे नाइट्रो, तो फोर पे क्या लगेगा, minus M minus I both, three पे क्या लगेगा, ओनली माइनस आई। मेटा पे नाइट्रो का सिर्फ माइनस आई लगता है, मेटा पे नाइट्रो का सिर्फ माइनस आई लगता है, अब पारा पे माइनस एम माइनस आई दोनों लगता है। उसके बाद जो डी में दिया हुआ है वो दिया हुआ है फोर मिथॉक्सी बेंजोइक एसिड, तो बेंजोइक एसिड है लेकिन फोर पे क्या है, मिथॉक्सी। अब मिथॉक्सी का कौन सा इफेक्ट लगता है, मिथॉक्सी का लगता है प्लस एम और माइनस आई। डोमिनेंट कौन सा होता है, प्लस एम। तो सबसे कम एसिडिक तो मुझे दिख रहा है कि डी होगा, क्योंकि यहाँ पे प्लस एम लग रहा है। प्लस एम एसिडिक स्ट्रेंथ को घटाता है। तुम लोग जानते हो कि एसिडिक स्ट्रेंथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है minus M minus I inversely proportional होता है प्लस एम और प्लस आई। उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आ रहा होगा। तो सबसे ज्यादा एसिडिक कौन हुआ, C, three four three four dinitrobenzoic acid, क्योंकि माइनस एम के साथ साथ मेटा पे माइनस आई भी एक्स्ट्रा है ना, दो दो नाइट्रो है, तो सबसे ज्यादा एसिडिक यहाँ पर हो गया सी। उसके बाद कौन होगा बच्चों, सी के बाद हो जाएगा यहाँ पर बी, सी के बाद हो जाएगा बी, क्योंकि यहाँ पे दो नाइट्रो, यहाँ एक नाइट्रो, उसके बाद हो जाएगा ए, और सबसे कम एसिडिक होगा डी, क्योंकि डी में तुम देखोगे तो मिथॉक्सी लगा हुआ है जो प्लस एम शो कर रहा है। देखो कोई ऐसा ऑप्शन है क्या, सी बी ए डी, यानी इसका आंसर हो जाएगा फोर। नाइंटी का आंसर होगा फोर, बिल्कुल यहाँ पर सही है। थ्री फोर डाइनाइट्रोबेंजोइक एसिड, उसके बाद है फोर नाइट्रोबेंजोइक एसिड, उसके बाद है बेंजोइक एसिड, और सबसे लेस एसिडिक होगा फोर मिथॉक्सी बेंजोइक एसिड जो कि प्लस एम लगा रहा है। उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट आते हैं 94, ये थोड़ा सा आपको समझने वाला क्वेश्चन है। टू ब्रोमोपेंटेन दिया हुआ है, तो टू ब्रोमोपेंटेन आप समझ रहे हो पहले, तो टू ब्रोमोपेंटेन कहने का मतलब यह है मेरा C H three C H B R और C H two and CH2 के साथ CH3 इसका रिएक्शन किसके साथ कराया गया है? पोटासियम टर्सरी ब्यूटॉक्साइड। ये मतलब समझते हो आप, यहाँ पर इसका मतलब है कि ये पोटासियम टर्सरी ब्यूटॉक्साइड है, CH3 CH3 and ये CH3 एक और है, फिर O माइनस के साथ यहाँ पे K प्लस है, यही है ना। इसी को हम लोग कहते हैं, इसका जो नाम है इसको पढ़ा जाता है पोटासियम टर्सरी ब्यूटॉक्साइड। और ये पोटासियम टर्सरी ब्यूटॉक्साइड एक क्राउडेड बेस कहलाता है। पाथवे तो यहाँ पे E2 होता ही है, E2 पाथवे यहाँ पर होगा, ये तो तय है। लेकिन इसके केस में तुम ये भी जानते हो कि क्राउडेड बेस है, तो क्राउडेड बेस है तो यहाँ पे जो बनता है मेजर प्रोडक्ट वो बनता है अकॉर्डिंग टू एंटी सेटजेफ्स रूल, यानी कि हॉफमैन्स रूल के मुताबिक यहाँ पे बनता है। मतलब लेस सब्स्टिट्यूटेड एल्कीन होता है मेजर प्रोडक्ट, यानी कि यहाँ पर जो Br माइनस निकलेगा, देख रहे हो कितना क्राउडेड है ये बेस, तो जो क्राउडेड बेस है उस साइड से ज्यादा निकालेगा H प्लस को, जहाँ रिपल्सन कम है, इस साइड से रिपल्सन कम है, इस साइड से रिपल्सन ज्यादा है, तो जिस साइड से इसको अप्रोच करने में कम रिपल्सन मिलेगा उसी साइड से ज्यादा प्रोडक्ट बनाता है, यानी कि CH2 double bond CH and CH2, CH2 and CH3। ये जो बना है इसके केस में इसको कहा जाता है बच्चों वन पेंटीन। और वन पेंटीन जो होगा इसके केस में वो कैसा होगा, मेजर। और अगर इसके केस में देखो तो यहाँ पर बेस कम पहुँच पाएगा, बेस है क्राउडेड, तो यहाँ पर ये ज्यादा क्राउडेड हाइड्रोजन है इस कार्बन के पास, तो वहाँ आसानी से नहीं पहुंचेगा, जिसके कारण के ये बनेगा माइनर। माइनर ही तो इसमें पूछा जा रहा है, पूछा जा रहा है माइनर, तो टू पेंटीन जो यहाँ पर बनेगा वो बनेगा इसके केस में माइनर, क्योंकि क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है क्राउडेड बेस, जहाँ लगता है हॉफमैन्स रूल। अपने अपने क्लास नोट्स को जरूर पढ़ना आप लोग, ठीक है। तो इसमें पूछ रहा है माइनर, तो माइनर यहाँ पर कौन सा होगा, पेंट टू इन होगा, पेंट वन इन होगा मेजर। अगर यहाँ मेजर पूछेगा तब आंसर होगा पेंट वन इन सेकेंड होगा, यहाँ पे माइनर पूछा है तो पेंट टू इन हो जाएगा इस तरीके से, ठीक है। उम्मीद करता हूँ बातें आपको समझ में आ गई होगी, क्योंकि बेस जो है ये है इसके केस में क्राउडेड, और क्राउडेड बेस के प्रेजेंस में लगता है हॉफमैन्स रूल, यानी कि एंटी सेटजेफ्स रूल, यानी कि लिस्ट सब्स्टिट्यूटेड एल्कीन जो होता है इसके केस में वही होता है मेजर प्रोडक्ट। उम्मीद करता हूँ बातें आपको समझ में आ गई होगी। अब देखो 98 नंबर क्वेश्चन जो दिया हुआ है वो आपको 98 नंबर क्वेश्चन हिंसबर्ग टेस्ट आप लोग पढ़े हो ना, primary amine, secondary amine, tertiary amine को डिस्टिंग्विश करने के लिए, वही तो है। अरे कुछ नहीं करना है, सिंपली हम लोगों को एनिलीन दिया हुआ है और इस एनिलीन का रिएक्शन करवाने के लिए कह रहा है बेंजीन सल्फोनाइल क्लोराइड। तो बेंजीन सल्फोनाइल क्लोराइड ओपन कर दो ना इसको, SO2, और यहाँ पर फिनाइल है, इसी को क्लोज करके लिखा है मैंने, ओपन कर दिया। यहाँ एनिलीन से H निकालो, बेंजीन सल्फोनाइल क्लोराइड से Cl माइनस को निकाल दो, और जो बचा उसको कंबाइंड कर दो। तो कंबाइंड करोगे तो ये हो गया फिनाइल, उसके साथ हो गया NH, और NH के साथ यहाँ पर H double bond O double bond O, H double bond O double bond O, और यहाँ पर लिख दो फिनाइल, बाहर कर दो इसके केस में HCl। बात खत्म हो तो गया। हिंसबर्ग टेस्ट जो पढ़ते हो वही है। तो फर्स्ट ऑप्शन तो है होगा नहीं, गलत है, और, अ, सेकंड भी नहीं होगा, थर्ड भी नहीं होगा, इसका आंसर होगा फोर। कैसे, तुम देखो ना, डायरेक्ट यहाँ पे हम लोग मैकेनिज्म करा दिया ना, इसमें डायरेक्ट यहाँ से H प्लस सी एल माइनस निकाल दो और इसको आप कंबाइंड कर दो, तो ये ना फिनाइल, फिनाइल, फिर N H, N H, S double bond O double bond O दो है, अब पी एच ओपन कर दिया, इस तरीके से रिएक्शन होता है। समझ में आ गया? यानी कि 98 का आंसर यहाँ पर होगा बच्चों फोर, और कोई तो होगा नहीं। अब नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 99, ये 94 का हो गया, 90, 94 का, 98 का, 98 का हो गया 4। अब आते हैं 99। 99 तो बहुत ही आसान है बच्चों, इसको तो सबको ही बनाया होगा, बनाया हो ना, पूरा यकीन है मुझे। ये एक है दिया हुआ ब्यूट टू इन, तो ब्यूट टू इन का मतलब हो गया C H double bond C H and C H three, okay. अब इसका क्या करना है, रिडक्टिव ओजोनालिसिस, मतलब ओ थ्री है, सेकेंड में यहाँ पे zinc in the presence of water है, क्या करेंगे, इसको आप ब्रेक करेंगे, दोनों साइड एक एक ऑक्सीजन को डाल देंगे। तो जैसे ही दोनों साइड एक एक ऑक्सीजन को डालेंगे, देखोगे क्या बना, C H three C double bond O H, दोनों साइड आइडेंटिकल मॉलिक्यूल बन रहा है क्योंकि ये सिमेट्रिकल एल्कीन है, क्योंकि ये टू ब्यूटीन है। अब इसका आंसर जो हो जाएगा, इसको हम लोग क्या पढ़ेंगे बच्चों, इथेनल। इथेनल यहाँ पर हम लोग कहते हैं इसको, ठीक है। ये जो बना है एसिटल यानी मिथेनल गया आंसर, प्रोपेनल गया आंसर, प्रोपेनल होगा नहीं, इथेनल, यानी कि 99 का आंसर हो जाएगा 2। उसके बाद देखिए 100 नंबर क्वेश्चन, ओके, बहुत ही आसान क्वेश्चन है कि nitration of benzoic acid gives meta nitrobenzoic acid, बिल्कुल सही है। इसमें सबसे पहले हम लोगों को यह कहा जा रहा है कि बेंजोइक एसिड है, बेंजोइक एसिड का नाइट्रेशन करते हैं, यानी कि H N O three in the presence of H two S O four reaction करवाते हैं। तो आप जानते हो कि कार्बोक्सिलिक एसिड कैसा होता है, एक्सेप्टर होता है, उसको कहते हैं meta directing group, E S R, electrophilic substitution reaction में ये मेटा डायरेक्टिंग होता है। तो इलेक्ट्रोफाइल यहाँ पर हो गया NO2 प्लस, कार्बोक्सिलिक एसिड मेटा डायरेक्टिंग होता है, तो NO2 प्लस कहां जाएगा, मेटा पे। तो एसर्शन बिल्कुल सही कह रहा है कि nitration of benzoic acid gives meta nitrobenzoic acid, सही है, लेकिन रीजन में क्या कह रहा है, carboxylic group increases the electron density at meta position, गलत है बच्चों।
ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को मेटा पे बढ़ाता नहीं है। कार्बोक्सिलिक एसिड का जो ग्रुप है वो ऑर्थो एंड पारा से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को घटाता है, वहां पे पॉजिटिव चार्ज जनरेट करता है। जब ये रेजोनेंस करता है तो ऑर्थो एंड पारा पे पॉजिटिव चार्ज आता है, तो इसलिए मेटा पे ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बच जाता है। ये नहीं कि मेटा पे डोनेट करता है, डोनेट वोनेट नहीं करता, ये कहीं पे डोनेट करता ही नहीं है। अगर तुम यहां पर देखो इस बातों को तो बेंजोइक एसिड में तुमने रेजोनेंस पढ़ा होगा, तो जब बेंजोइक एसिड में रेजोनेंस होता है तो क्या होता है, ये ऐसे खींचेगा इलेक्ट्रॉन ऑर्थो से पहले, ऑर्थो से जब इलेक्ट्रॉन को खींचता है तो कुछ इस प्रकार से डबल बॉन्ड सी बनता है, ओ माइनस बनता है, यहां से OH बनता है, यहां पे डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड के बाद प्लस चार्ज एक बार ऑर्थो पाया, फिर प्लस चार्ज पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को विड्रॉ करता है डबल बॉन्ड सी के साथ ओ माइनस, यहां पर OH हो गया, डबल बॉन्ड हो गया, देख सकते हो पारा पे फिर से प्लस आ गया, और फिर एक बार विड्रॉ करेगा पॉजिटिव चार्ज, तो फिर से तुम देखोगे घूम पर फिर करके पॉजिटिव चार्ज कहां आ जाएगा, फिर से आ जाएगा यहां पर ऑर्थो पे, इस तरीके से यहां पे डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड, यहां प्लस चार्ज, और फर्दर एक बार फिर से विड्रॉ करेगा, निगेटिव चार्ज फिर से इलेक्ट्रॉन दे देगा, मतलब यहां पे double bond double bond double bond होगा और सी के साथ डबल बॉन्ड ओ के साथ OH हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से यहां पर रेजोनेंस होता है कि तुम देखोगे ऑर्थो पे, पारा पे, ऑर्थो पे प्लस चार्ज आता है, इसका मतलब मेटा पे ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बच गया, क्योंकि मेटा से खींचा नहीं इलेक्ट्रॉन को, खींचा कहां से, ऑर्थो एंड पारा से खींचा, तो ऑर्थो पारा पे घट गया, इसलिए मेटा पे ज्यादा बच गया, ये मेटा पे डोनेट नहीं किया है, तुम देख सकते हो। तो ये कहना गलत है कि मेटा पे इंक्रीज करता है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को, नो, ये ऑर्थो पारा से डिक्रीज करता है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को, ये कहना सही है, इसलिए मेटा पे ज्यादा बच जाता है। ठीक है, बढ़ाता नहीं है मेटा पे, समझ में आ गया। अगर कोई डोनर होता है जो प्लस एम शो करता है तो वो अपने रिस्पेक्ट में ऑर्थो एंड पारा पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को बढ़ाता है, लेकिन जो एक्सेप्टर है वो अपने रिस्पेक्ट में ऑर्थो एंड पारा से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को घटाता है ऑर्थो पारा से, इसलिए मेटा पे ज्यादा बच जाता है। उम्मीद करता हूं बातें आपको समझ में आ गई होगी। इसलिए रीजन जो है यहां पे गलत है कि carboxylic acid increases the electron density at meta position, कहना गलत है। तो assertion is true but reason is false, क्योंकि carboxylic acid increases the electron density at meta position कहना गलत है। तो असर्शन हो गया true but reason is false, assertion is false, ये सब गलत है, ये सब तो थर्ड होगा नहीं, फोर होगा नहीं। हंड्रेड का आंसर हो जाएगा यहां पर हम लोगों को, हंड्रेड का आंसर हो जाएगा फर्स्ट, उम्मीद करता हूं, सॉरी हाँ, हंड्रेड का आंसर हो जाएगा first, assertion is true but reason is false. उम्मीद करता हूं ये पूरा का पूरा आपको समझ में आ गया होगा। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का पार्ट हम लोगों का ये कंप्लीट हो गया, पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन। आप इसी प्रकार से एक एक क्वेश्चन को अच्छे तरीके से पढ़ें, एनसीईआरटी में उसको ढूंढ करके आप लोग उसका जो थ्योरी दिया हुआ है उसको भी पढ़ोगे, बहुत फायदा करेगा। Okay, thank you.